चैनल की सभी अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन मेरा हुवे कफन स्वदेशी मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा हूं फ्रीज में रखना नहीं है सूरज की दूप में रखना नहीं अभी तीसरी चीज़ पर बढ़ते हैं कुत्ते ने काट लिया अग घरिबू कुत्ता काटे तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन पागल कुत्ता काट ले तो समझते हैं सड़क वाला कुत्ता काट ले तो आप मान जानते हैं नहीं कि उसको इंजेक्शन दिये हुए हैं नहीं दिये हुए और उसने काट लिया तो अब आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो फिर वो 14 इंजेक्शन लगाएगा और वो भी पेट में लगाता है और इतना पेट होता है इतना तक्लिफ देता है खर्चा उसमें हो जाता है कम से कम 50,000 तक कहीं बार गरीब आदमें के पास वो भी नहीं है तो एक मेडिसिन उसकी भी मैं आपको बता देता हूँ वो भी आप अपने घर में रखिए कुटा कभी भी काटे पागल से पागल कुटा काटे घबराइए मत चिंता मत करिये बिलकुल ठीक होगा वो आदमी उसको वो मेडिसिन दे दीजे ऐसे ही एक एक ड्रॉप बी-आइन-उ-एम हाइडरो फो बिनम बी-आइन-उ-म बी-फर बॉंबे बी-फर बॉइ हाइडरो फोबिया होता है न उस से बना हाइडरो फो मिनम पुटेंसी उसकी 200 200 और तरीका वही है लिक्विट फॉर्म में ले लीजे एक एक ड्रॉप जीप पर डालिए दस-दस मिनट पर तीन पार 200 कितना भी पागल कुटा काटे विल्कुल आप उसको बिंदास दे दीजे और भूल जाएए पर मन में यह मत रखिए कि इंजेक्शन लगा है यह दवार दोई चीजों से इसको बचाना है एक तो सूरज की धूप से और रेफ्रिज्रेटर से हाइडरोफोबिनम है पागल कुटा काट लेगा तब आप उसके लिए यूज करें कोई दूसरा है तब तो चिंदा ही मत करिए फिर क्या दिकर रेवीज जो होता है वो सिर्फ पागल कुटे के काटने पर ही होता है अगर सेंसिबल कुटा है तो कितना भी काटेगा नहीं होगा लेकिन हमारे मन में वहम ऐसा बैठा हुआ है डर ऐसा बैठा हुआ है कि कई बा दिजे बस viveTI डौग काट दिया है तो आप अपने मन का वहम दूर करने के लिए दवा दे सकते हैं लेकिन मेरा यह कहना है कि उससे कुछ नहीं होता इस ट्रे डॉच काट लेगा अगर वह पागल नहीं है तो पेशंट को कुछ नहीं होता, वह हमारे मन का वहम है जिसमें हम रहते हैं और कुछ डर डॉक्टरों ने मिठा रखा कि इंजेक्शन तो लेना ही पड़ेगा तो ऐसा तो करना ही पड़ेगा अपने बॉड़ी में थोड़े बहुत रेजिस्टेंस सब के पास है अगर कुटे के काटने से उसकी लार ग्रंतियों के कुछ वाइरस चले भी गया है तो उनको खतम करने के लिए अपने ब्लट में काफी कुछ है वो खतम करी लेता है लेकिन चुकि मन में डर मिठा दिया है भै बैट गया है शंका हो जाती है हमको कंफर्म नहीं होता जब तक कि हम 20-50,000 खर्चने ही कर लेते ये उस समय के लिए मैंने कहा कि आप ये दवा ले लीजे और इसका एक एक ड्रॉप 10-10 मिनट में तीन बार डाल के छोड़ दीजे बूल जाए है आप भी और पेशन्ट से गई है वो भी बूल जाए है एक ही दिन एक ही दिन और 10-10 मिनट में तीन-30 मिनट में सब काम करता है तो उसके लिए तो इसकी जरूरती नहीं मैं दूसरा क्यों कि कुठा जो है आप से ज्यादा रिजिस्टेंस वाला है उसके लिए तो इतना ही करिए को दूद पिला दीजे हल्दी डालके आपके घर के कुट्टे को बाहर के कुट्टे ने का लिए तो आपके घर के कुट्टे को दूट वाप पिलाते हैं बस उसमें थुड़ी हल्दी डाल दीजे और लगाता है तीन-चार दिन डाल दीजे उतने महीं वो अपनी जान बचा लेगा हां खाली हल्दी लगा दीजे जैसे घर के कुट्टे के दान कई बार जाने अंजन कुट्टा बहुत समझदार जान पर हमसे जादा समझदार है हां लेकिन कई बार ऐसा होता है कि वो घर के बच्चों के साथ खेल कूट कर रहा है और गलती से उसका कोई दान लग गया तो तुरंत आप इतना ही करिए कि जहां दान लग जिया है वहां थोड़ा बहुत बलड आएगा वहां हल्दी लगा दीजे बस खतम हो बही बार सावन से बिल्कुल मन दोई है सावन प्राब्लम करेगा क्योंकि सावन से दोएंगे तो जरूर उसमें सूजन आ जाएगी और पक जाएगा सावन क्या है सावन क्या है वो जान लीजे कास्टिक सोडा सोडियम हाइड्रोकसाइड ये बहुत तेज रियक्ट करता है ओपन हल्दी लगा दीजे थोड़ी देर खतम बाद लाल मिर्च मत लगाएगे क्योंकि बहुत जलन होती है लाल मिर्च कर सकते हैं लेकिन जलन इतनी होती है कि पेशेंट विचारा चिलना शुरू कर दें उससे ज्यादा सूधिंग एफेंट हैं हल्दी के आप उसे यूज करिए अब और एक बात पर आगे बंगते हैं बंदर के लिए भी कर लिए बंदर के काटने से आज तक तो कोई मरा ने दो लिया क्योंकि बंदर शाकाहरी जीव है उसके बॉड़ी में बिल्कुल जहर नहीं और बंदर जो है ना आईडियल जीव माना जाता है सारी दूए याने ब काटने से तो कोई मरा